Hello everyone, this is Abhishek Rana. Welcome you all to your favourite YouTube channel Rai educational. Rai educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, अड़सठ हज़ार पाँच सौ विशेष उसकी चर्चा है इस वीडियो में, और इसमें जो अभी तक आपका जिला आवंटन का पूरा फॉर्म फिलअप किया जा रहा था, सारी चीज़ें उस जिला आवंटन के संबंध में विशेष सूचना है और पूरी डिटेल इस वीडियो में आपको मिलेगी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो अभी तक फॉर्म फिलअप किए जा रहे थे, जिला वरीयता मांगा जा रहा था, उसके संबंध में ये सारी सूचना है कि कब इशू हो जाएगा, सारा चीज़ इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो वीडियो मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों तक साझा करिएगा जिनका संबंध अड़सठ हज़ार पाँच सौ से है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये आपके लिए समक्ष आपके लिए जानकारी मित्रों कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती पुनर्मूल्यांकन में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के जिला आवंटन की सूची सात तीन दो हज़ार उन्नीस रात में होगी जारी। बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए थी, इस वजह से ले आना ज़रूरी था। सात तीन दो हज़ार उन्नीस यानी कि सात मार्च कल, आज छः मार्च है, कल आपको आपका जिला आवंटन की सूची आपको प्राप्त हो जाएगी रात में, क्योंकि अभी तक जो बचे खुचे अभ्यर्थी थे उनको आज दोपहर दो बजे तक का मौका दिया गया था छः तारीख को। वैसे डेट तो पाँच तारीख थी लेकिन उसको एक्सटेंड कर दिया गया। जिन मित्रों ने अपना जिला वरीयता क्रम नहीं वहाँ पे सूचीबद्ध किया था तो उनको मौका दिया गया था आज दोपहर दो बजे का। अब आपको कल रात तक ये सात मार्च को आपको रात तक सारे जिला आवंटन की सूची आपको मिल जाएगी। तो इसके संबंध में ये आपकी विज्ञप्ति जारी यहाँ पे की गई है, तो इसके बारे में देख लेते हैं पूरी डिटेलिंग। तो यहाँ देख ले सकते हैं, प्रेषक आपके हैं सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज सेवा में आपके समस्त जिला बेसिक अधिकारी, यानी सभी जिला बेसिक अधिकारियों को ये संबंध किया गया है। और क्या विषय है, विषय पे हम लोग फोकस करते हैं। सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 में पुनर्मूल्यांकन के उपरांत अहर पाए गए अभ्यर्थियों की नियुक्ति के संबंध में ये सारी चीज़ें हैं। तो इसको थोड़ा सा हम लोग डिटेलिंग करते हैं। कृपया उपयुक्त विषयक शासनादेश संख्या जो है दिनांक 27 फरवरी 2019 का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें और जिसके द्वारा सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 अट्ठारह में पुनर्मूल्यांकन के उपरांत अर्ह पाए गए कुल छियालीस सौ संतानवे प्लस नौ यानी सैंतालीस सौ छः अभ्यर्थियों चयन नियुक्ति हेतु ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया दिनांक 1 मार्च 2019 से 6 मार्च 2019 अपराह्न दो बजे तक निर्धारित वेबसाइट आपके U P basic edu board dot G V dot in पर हुआ है और इस पर संपादित की गई है। अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में भारी जो भरी गई हैं प्रविष्टियाँ जनपदों के विकल्प वरीयता एवं नियमावली में प्राविधानिक व्यवस्थानुसार तैयार किए गए गुणांक तथा जनपदों में आरक्षणवार उपलब्ध रिक्तियों के प्रति एनआईसी लखनऊ द्वारा तैयार की गए अभ्यर्थियों की काउंसलिंग हेतु अंतरिम सूची चयन नियुक्ति हेतु निम्नलिखित निर्देश के साथ प्रेषित की जा रही है।
तो ये ढेर सारे अपडेट हैं, ढेर सारी बातें हैं जो उनहत्तर हज़ार मित्रों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इसके बाद उनको ये सारी प्रक्रियाएँ जो सम्मिलित होंगी। हालांकि जो भी है ऑर्डर नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, इसके बारे में वो तो आएगा ही आएगा। तो जो प्रक्रिया है इसके बारे में आप संबंधित कर सकते हैं, समझ सकते हैं इसके बारे में भी। और अड़सठ हज़ार पुनर्मूल्यांकन के जो मित्र हैं उनके लिए तो इम्पोर्टेंट है ही ये। तो पहली बात इसमें है कि सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 में पुनर्मूल्यांकन के उपरांत अर्ह पाए गए कुल छियालीस सौ संतानवे प्लस में यानी सैंतालीस सौ छः अभ्यर्थियों की चयन नियुक्ति की काउंसलिंग हेतु सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद इलाहाबाद द्वारा समन्वित विज्ञप्ति का प्रकाशन दिनांक 7 मार्च को कराया जा रहा है। इस संबंध में जनपद स्तर से किसी विज्ञप्ति का प्रकाशन नहीं कराया जाएगा, यानी कि जनपद स्तर पर नहीं होगा, ये टोटल आपका एक साथ विज्ञप्ति जारी की जाएगी। दूसरा है, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2018 में पुनर्मूल्यांकन के उपरांत अर्ह पाए गए अभ्यर्थियों द्वारा मात्र एक ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा गया है, जिससे अभ्यर्थी द्वारा प्रदेश के 75 जनपदों का स्वयं द्वारा वरीयता क्रम का निर्धारण किया गया है। अभ्यर्थी अपने गुणांक, भारांक एवं वरीयता एवं जनपद हेतु निर्धारित रिक्तियों के अनुरूप आवंटित जनपद की काउंसलिंग हेतु प्रतिभाग कर सकेगा। अर्ह पाए जाने के उपरांत अभ्यर्थी को उसी जनपद में नियुक्ति प्रदान की जाएगी। तो ये वाली सेकंड ऑप्शन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है जो इसमें दिया गया है। तीसरा है, अभ्यर्थी के द्वारा भरे गए विकल्प उसके गुणांक, भारांक एवं जनपद हेतु निर्धारित रिक्तियों के प्रति एनआईसी लखनऊ द्वारा तैयार की गई जनपदवार चयन सूची परिषद कार्यालय के माध्यम से समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को दिनांक 8 मार्च 2019 को प्रा-, प्रातः 11 बजे तक उपलब्ध करा दी जाएगी। नेक्स्ट है, जनपदीय चयन समिति चयन सूची में सम्मिलित अभ्यर्थियों के शैक्षिक एवं अन्य अभिलेखों की जांच कर परिषदीय विद्यालय में सहायक अध्यापक पद पर नियुक्ति प्रदान करने की कार्रवाई करेगी। अभ्यर्थी के ऑनलाइन आवेदन पत्र में भरी गई प्रविष्टियों, शैक्षिक अन्य अभिलेखों की जांच हेतु दिनांक 8 मार्च से दिनांक 9 मार्च के मध्य काउंसलिंग का आयोजन किया जाएगा तथा काउंसलिंग की प्रक्रिया पूर्ण हो जाने के उपरांत सभी जनपदों द्वारा नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आपकी काउंसलिंग 8 और 9 मार्च को होगी, तो अपने जितने भी आपके मित्र हैं जो अड़सठ हज़ार पाँच से संबंधित हैं उन तक ये वीडियो जरूर पहुंचाइएगा ताकि उनका भी लाभ हो सके। और काउंसलिंग के जितने भी डाटा आपको लगेंगे, जितने भी शैक्षिक प्रमाण पत्र लगेंगे, जो भी आपके सर्टिफिकेट्स लगेंगे, सब आपका तैयार कर लें। नेक्स्ट है छठवां सिक्स पॉइंट है इसमें, अभ्यर्थी को नियुक्ति हेतु काउंसलिंग में अपने समस्त शैक्षिक अन्य मूल अभिलेखों, उसकी दो सेट स्वप्रमाणित छायाप्रति, चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ तथा सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के पदनाम से निर्धारित आवेदन शुल्क सामान्य ओबीसी हेतु पाँच सौ रुपये, अनुसूचित जाति जनजाति हेतु दो सौ रुपये, विकलांग हेतु निःशुल्क का बैंक ड्राफ्ट लेकर प्रतिभाग करना होगा।
नेक्स्ट, शासन द्वारा लिए गए निर्णय के क्रम में अभ्यर्थी द्वारा काउंसलिंग के समय सौ रुपये के नोटरी शपथ पत्र पर इस आशय की घोषणा करनी होगी कि उसके द्वारा ऑनलाइन आवेदन पत्र में भरी गई समस्त सूचनाएँ मूल शैक्षिक एवं अन्य अभिलेख पूर्णतया सही हैं तथा वह जनपद में नियुक्ति जिस जनपद जनपद का नाम में नियुक्ति होने के उपरांत अंतर जनपदीय स्थानांतरण की मांग नहीं करेगा। तो अंतर जनपदीय स्थानांतरण ना करें और जितने भी मूल प्रपत्र आपके पास हैं उसकी आप स्वप्रमाणिकता से ये नोटरी बनवाएँगे शपथ पत्र का। नेक्स्ट है, काउंसलिंग के संबंध में समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को निर्देशित किया जाता है कि वह काउंसलिंग के पूर्व ही जनपद में काउंसलिंग हेतु आवश्यक मानवीय तथा भौतिक संसाधनों की व्यवस्था कराएँ और आवश्यकता अनुरूप कर लें, जिससे किसी भी प्रकार की व्यवस्था, अव्यवस्था या कठिनाई उत्पन्न न हो। इस संबंध में जिला प्रशासन का भी यथा आवश्यक सहयोग प्राप्त कर लें। नेक्स्ट है, काउंसलिंग हेतु निर्धारित तिथियों के मध्य काउंसलिंग समाप्त होने के उपरांत उस दिन काउंसलिंग में सम्मिलित अभ्यर्थियों द्वारा प्रस्तुत अभिलेखों के आधार पर पात्रता की जाँच जनपदीय चयन समिति द्वारा सुनिश्चित कर ली जाए, जिससे निर्धारित तिथियों के मध्य चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र निर्गत किया जा सके। नेक्स्ट है, काउंसलिंग में सभी अभ्यर्थियों के मूल अभिलेख अनिवार्य रूप से जमा कराते हुए उसकी प्राप्ति रसीद अभ्यर्थियों को उपलब्ध कराई जाएगी। नियुक्ति पत्र निर्गत होने के उपरांत सभी अभ्यर्थियों के शैक्षिक अन्य अभिलेखों के सत्यापन की कार्रवाई तथा जनपद के मेडिकल बोर्ड द्वारा स्वास्थ्य परीक्षण अनिवार्य रूप से प्रथम वेतन भुगतान के पूर्व करा लिया जाए, अन्यथा किसी अभ्यर्थी के शैक्षिक अभिलेख फर्जी कूट कूटरित पाए जाने पर संपूर्ण उत्तरदायित्व जनपदीय चयन समिति का होगा। नेक्स्ट है, काउंसलिंग प्रक्रिया में अभ्यर्थियों के शैक्षिक व अन्य अभिलेखों की जाँच करते करते हुए यह विशेष रूप से ध्यान रखा जाए कि वे निर्धारित शैक्षिक प्रशिक्षण अर्हता, आयु प्राथमिक स्तरीय टीईटी परीक्षा, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा एवं शिक्षा मित्र के संबंध में उनमें उनके परिषदीय विद्यालय में कार्य करने की अवधि का आकलन इत्यादि की शर्तों को पूर्ण करते हों। काउंसलिंग सूची में सम्मिलित अभ्यर्थियों में से विशिष्ट बीटीसी प्रशिक्षण 2004, 2007, 2008 जिनके प्रशिक्षण विभागीय प्रक्रिया के अंतर्गत विलंब से कराए जा सके, ऐसे प्रकरणों में संपर्क प्रक्षारणोपरांत नियमावली के परंतु में प्रावधानिक आयु सीमा में छूट के संबंध में विचार कर लिया जाए। नेक्स्ट है थर्टीन पॉइंट, उल्लेखनीय है कि सहायक अध्यापकों की भर्ती में जनपद आवंटन को लेकर कई बार मानवीय न्यायालय के माननीय न्यायालय के समक्ष योजित विचाराधीन है तथा याचिका संख्या उन्नीस सात सौ सैंतीस दो हज़ार अट्ठारह शिखा सिंह व अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य। ऐसी स्थिति में अभ्यर्थियों को निर्गत होने वाले नियुक्ति पत्र इस पर आशय का स्पष्ट उल्लेख कर दिया जाए कि अभ्यर्थियों की जनपद में नियुक्ति माननीय उच्च न्यायालय में विचाराधीन याचिकाओं में पारित अंतिम निर्णय के अधीन होगी। अतएव शासन द्वारा दिए गए निर्देश के क्रम में यह सुनिश्चित कर लें कि अभ्यर्थियों के चयन नियुक्ति हेतु काउंसलिंग प्रक्रिया में सुचिता बनी रहे तथा समस्त चयन या नियुक्ति प्रक्रिया पूर्ण होने तक जिलाधिकारी के सशक्त संपर्क में बने रहें, जिससे किसी भी प्रकार के अनपेक्षित गतिविधि को रोका जा सके। उपरोक्त अनुसार कार्रवाई करते हुए निर्धारित तिथियों के जनपद में अभ्यर्थियों हेतु काउंसलिंग का आयोजन कर नियुक्ति पत्र निर्गत करने का कष्ट करें। भवती आपकी रूबी सिंह जो सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा प्रयागराज। तो ये आपके लिए जो भी इम्पोर्टेंट अपडेट थी आप लोगों को, जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ से संबंधित हो, चाहे उनहत्तर हज़ार से मित्र जो संबंधित हो, ये सारी प्रक्रियाओं से भी आपको गुजरना पड़ेगा भविष्य में, तो आपको पता होना चाहिए। और आठ और नौ को आपकी काउंसलिंग है, जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ से रिलेटेड मित्र हैं वो ध्यान सुन लें कि आठ और नौ का आपकी काउंसलिंग है। तो जो जो आपको स्वप्रमाणित करना है, दो सेट तैयार करना है, चार पासपोर्ट साइज फ़ोटो, जितने शैक्षिक अर्हता अंक हैं, जो प्रमाण पत्र हैं, आप अपने सेट बना लें। आठ और नौ को आपकी काउंसलिंग हो जाएगी। कल आपका सूचीबद्ध कर दिया जाएगा आपके जनपदवार जिले में बेसिक जितने भी शिक्षा हैं वहाँ पे कार्यालय पे आपका भेज दिया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के लिए थी मित्रों, तो मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मित्र जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ संबंधित हैं उनका जल्द से जल्द वो तत्काल रूप से अपने सारे कार्यक्रम क्रियाकलाप पूर्ण कर लें। तो बने रहिए हमारे साथ और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए Rai Educational को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियोस में, तब तक के लिए stay tuned on Rai educational, stay blessed and stay motivated. God bless you all, thank you so much.